प्राचीन भारत में कैसे होती थी plastic surgery, क्या जिक्र है sushruta samhita में? प्राचीन भारत में सुश्रुत देश के जाने माने सर्जन थे। उन्होंने जो sushruta samhita लिखी उसमें उन्होंने नाक की सर्जरी की बात भी कही है। पच्चीस सौ साल पहले भारत में नाक की plastic surgery क्यों ज्यादा होती थी, इसकी भी रोचक कहानी है। ये जानना भी दिलचस्प है कि उसे तब कैसे अंजाम दिया जाता था। अगर आप मानते हैं कि plastic surgery और नाक होठों को आकार देना मॉडर्न युग और पश्चिमी देशों की देन है, तो यहाँ ये कहना चाहिए कि इसकी शुरुआत करीब पच्चीस सौ साल पहले भारत में हो चुकी थी। प्राचीन भारतीय चिकित्सक सुश्रुत, जिन्हें सर्जरी का जनक माना जाता है, उन्होंने sushruta samhita में इसका जिक्र किया है। सुश्रुत ने लिखा है कि तब नाक की सर्जरी कैसे की जाती थी, किस तरह से स्किन ग्राफ्टिंग होती थी, प्राचीन भारत में क्यों नाक की plastic surgery की जरूरत पड़ती थी, इसकी कहानी भी कम रोचक नहीं है। प्राचीन भारत में आमतौर पर गंभीर अपराधों में सजा के तौर पर नाक और कान काट दिए जाते थे। इसके बाद सजायाफ्ता अपराधी चिकित्सा विज्ञान की मदद से नाक वापस पाने की कोशिश करता था। माना जाता है कि सर्जरी के जनक माने जाने वाले सुश्रुत ने नाक वापस जोड़ने की सर्जरी सफलतापूर्वक करते थे। संहिता में लगभग तीन सौ तरह की सर्जिकल प्रक्रियाओं का उल्लेख है। इसमें कैटरेक्ट, ब्लैडर स्टोन निकालना, हर्निया और यहां तक कि सर्जरी के जरिए प्रसव करवाए जाने का भी जिक्र है। आज के वक्त में इसे रिकंस्ट्रक्टिव राइनोप्लास्टी के रूप में जाना जाता है। sushruta samhita में जिक्र है कि गालों या माथे से नाक के बराबर की स्किन काटकर उसका सर्जरी के दौरान इस्तेमाल किया जाता था। सर्जरी के बाद किसी तरह का संक्रमण रोकने के लिए औषधियों के इस्तेमाल की सलाह दी जाती थी। इसके तहत नाक में औषधियां भरकर उसे रुई से ढक दिया जाता था। sushruta samhita का आठवीं सदी में अरबी भाषा में अनुवाद हुआ, जिसके बाद ये पश्चिमी देशों तक पहुंचा। चौदहवीं और पंद्रहवीं सदी में इटली वालों को इसकी जानकारी हुई। बाद में साल सत्रह सौ तिरानवे में भारत प्रवास के दौरान दो अंग्रेज सर्जनों ने नाक की सर्जरी अपनी आंखों से देखी। ये तीसरे एंग्लो मैसूर युद्ध के दौरान की बात है। अगले साल लंदन की जेंटलमैन मैगजीन में इसका जिक्र भी हुआ। एक ब्रिटिश सर्जन जोसेफ कॉन्स्टेंटिन ने इस प्रक्रिया के बारे में पढ़ने के बाद बीस सालों तक लाशों के साथ इस प्रक्रिया की प्रैक्टिस की। इसके बाद असल ऑपरेशन किया गया जो कामयाब रहा। ये साल अठारह सौ चौदह की बात है। सुश्रुत को सर्जरी का जनक कहा जाता है। उनकी तस्वीर Association of Plastic Surgeons of India की मुहर सील पर बनी होती है। पूरी दुनिया में नाक की सर्जरी के सुश्रुत के तरीके का ही संशोधित तरीका इस्तेमाल होता है, जिसे इंडियन मेथड के तौर पर जाना जाता है। सर्जरी के अलावा sushruta samhita में ग्यारह सौ बीमारियों का जिक्र है। साथ ही उनके इलाज के लिए छह सौ पचास तरह की दवाओं का भी उल्लेख है। ये बताती है कि चोट लगने पर खून के बहाव को कैसे रोका जाए, टूटी हड्डियां कैसे जोड़ी जाए। सर्जरी के दौरान मरीज को बेहोश करने के लिए शराब के साथ कई तरह की औषधियां मिलाई जाती थी।
सबसे अनोखा था कटे हुए स्थान की सिलाई का तरीका। चिकित्सा शास्त्र में उल्लेख है कि ये काम बड़ी और खास तरह की चींटियां किया करती। उन्हें क्रम में घाव के ऊपर रख दिया जाता। उनके जबड़े घाव के लिए क्लिप का काम करते। टांकों की जगह चींटियों का उपयोग तब आम था। इस तरह से Plastic Surgery की खोज भारत में हुई थी। ऐसे ही कई रोचक तथ्य हैं जो आप लोग नहीं जानते। तो ऐसे ही रोचक तथ्य जानने के लिए हमारी चैनल के साथ बने रहे ताकि आप लोग तक हम ऐसे ही जानकारियां पहुंचाते रहे। मेरा नाम है मतीन और आप लोग देख रहे world myths.